हेलो एवरीवन, मैं Gayatri how to make by Gayatri में सभी का स्वागत करती हूँ और आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मंचूरियन विथ नूडल्स की रेसिपी। जी हाँ, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी लगने वाली है रेसिपी और बच्चे बड़ों सभी को बहुत पसंद आती है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है इस रेसिपी को देखने से पहले जिस किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ बेल आइकन के साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिल सके और आप लोग मेरी रेसिपीज़ वॉच कर सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है पोहा, ये वन बाउल मैंने पोहा लिया है और आज मैं पोहे के साथ आपको मंचूरियन बॉल्स बनाना बताऊंगी जो बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर वन बाउल लेने के बाद पोहे को इसको दो बार अच्छे साफ पानी से धो के और इस तरह से रख लेंगे कम से कम दस या पंद्रह मिनट के लिए। और उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है कैबेज यानी पत्ता गोभी, जिसको इस तरह से कद्दूकस कर लिया है। यहाँ पर मैंने एक गाजर ली थी, उसको भी कद्दूकस कर ली थी। गाजर ऑप्शनल अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। यहाँ पोहा जो है ना वो काफ़ी अच्छे से भीग चुका था तो मैंने ले लिया पत्ता गोभी और गाजर में मिक्स करने के लिए। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ पर मैंने सिक्स टीस्पून कॉर्नफ्लोर लिया है, पूरा भर के अच्छे से फुल फुल टीस्पून हमको कॉर्नफ्लोर लेना है। तो सिक्स टीस्पून कॉर्नफ्लोर लेना है। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे दूसरे इंग्रेडिएंट। कॉर्नफ्लोर की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर अच्छे से बाइंडिंग नहीं हो रही है तो आप ज़्यादा ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है टू टीस्पून चिली सॉस और लिया है वन टीस्पून सोया सॉस। तो ये सॉस अगर हो तो ठीक है, नहीं तो आप रेड चिली पाउडर ले सकते हैं। बाकी इस सॉस से क्या थोड़ा टेस्ट अच्छा आ जाता है मंचूरियन बॉल्स का। यहाँ पर मैंने half teaspoon red chilli powder लिया है और इन सबको मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी लेना है, इसमें मैं बताना भूल गई आपको। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सॉसेस में नमक रहता है इसलिए नमक का ध्यान रखिएगा। यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसको हम बॉल्स बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है, तो इसकी हम बॉल्स बना लेते हैं और मतलब काफ़ी अच्छे से बॉल्स बन जाएगी। अगर नहीं बन रही है बॉल्स तो आप इसमें है ना थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और ऐड कर लीजिएगा, वन या टू टू टीस्पून के आसपास। ये देखिए सारी बॉल्स मैं इस तरह से बना के रख लेती हूँ और उसके बाद इनको हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पहले बॉल्स बना लेते हैं। मीडियम साइज़ की मैं बॉल्स बना रही हूँ, ना तो ज़्यादा बड़ी बना रही हूँ ना ज़्यादा छोटी बना रही हूँ, क्योंकि अगर आप बिना नूडल्स के बना रहे तो भी बॉल्स का जो शेप है ना परफेक्ट है। तो यहाँ पर सारे बॉल्स बनाने के बाद हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर रख दिया था ऑयल गर्म होने के लिए और उसमें डाल रही हूँ मैं बॉल्स। तो ज़्यादा ऑयल को गर्म नहीं करना, इतना गर्म करना है कि ये बॉल्स अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाता हो। अगर ज़्यादा तेल गर्म कर लेंगे और हाई फ्लेम पे बॉल्स को फ्राई करेंगे तो ऊपर से फ्राई हो जाएगी, अंदर से कच्ची रह जाएगी, वो क्रिस्पीपन नहीं आएगा। तो यहाँ पर जितना भी इस बर्तन में आएगा ना सारे बॉल्स में डाल दूँगी और फिर इनको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। आप अपने हिसाब से डालिएगा। यहाँ पर मेरी बॉल्स जो है ना वो फट नहीं रही, इसलिए मैंने ज़्यादा क्वान्टिटी में क्वान्टिटी में डाली है। कई बार क्या होता है कि बॉल्स में अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता है कॉर्नफ्लोर, उसकी वजह से भी है ना हमारी बॉल्स फटने लग जाती है और ज़्यादा क्वांटिटी में डाल देते ना तो भी बॉल्स फटने लग जाती है। लेकिन यहाँ पर सभी इंग्रेडिएंट परफेक्ट डले हैं तो बॉल्स देखिए बिल्कुल भी नहीं फट रही हैं। इनको हम लाइट गोल्डन फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे और बहुत ही क्रिस्पी हो जाती है। अगर और आपको ज़्यादा क्रिस्पी करना है तो एक मैं टिप्स दूँगी इसमें कि आप इनको जो हाफ़ फ्राई करते हैं ना, वैसे फ्राई कर लो और निकाल लो। उसके बाद इसको आप फ्रिज में रख दीजिए और फिर इसको कम से कम आधा घंटे बाद वापस से फ्राई करिए तो बहुत ही क्रिस्पीपन आ जाता है। तो आप उसको ग्रेवी के साथ काफ़ी समय तक रख सकते हो। लेकिन यहाँ देखिए काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं और इनको मैं निकाल लेती हूँ। काफ़ी अच्छे से मतलब क्रिस्पी फ्राई हुई है ये, तो इसको निकाल के हम और अलग बर्तन में रख लेते हैं। यहाँ पर तेल कम कर लूँगी मैं, सिर्फ है ना ग्रेवी के लिए तेल चाहिए मुझे, तो यहाँ पर मैंने तेल कम कर लिया था और मैंने हाफ स्पून के आसपास ही ऑयल लिया था, उसमें मैंने ऑनियन डाल दिया था चॉप करा हुआ, थोड़ा सा कैबेज डाल दिया था मतलब कि दो तीन चम्मच के आसपास, और मैंने कैप्सिकम डाल दिया था हाफ कटा हुआ। तो इस तरह से मैंने इसको आ, काट के डाल दिया वेजिटेबल को, क्योंकि ग्रेवी में ग्रेवी में थोड़ा सा वेजिटेबल होना भी ज़रूरी है। और इनको मैंने हल्का सा मतलब सॉफ्ट करा है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया था। और यहाँ पर मैंने कॉर्नफ्लोर का घोल डाला, यानी टू टीस्पून कॉर्नफ्लोर लेके पानी के साथ घोल तैयार करा है। उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देंगे ग्रेवी के लिए। तो यहाँ पर मैं इसको अच्छे से पकाऊंगी। देखिए इस तरह से पानी डाल के इसको पका लेते हैं और सॉसेस ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने फोर टीस्पून चिली सॉस डाला है और टू टीस्पून सोया सॉस डाला है। इनको डालने के बाद इसमें आप टेस्ट के अकॉर्डिंग रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैंने half teaspoon red chilli powder डाला है और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सबको मिक्स करने के बाद इसको हम कम से कम दो या तीन मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ग्रेवी अच्छे से पक जाए और सॉसेस भी अच्छा सा फ्लेवर देने लग जाए। यहाँ पर मैंने टमाटर सॉस डाला है वन स्पून, यानी टमाटर सॉस की क्वांटिटी मैंने ज़्यादा ली है क्योंकि बच्चों को टमाटर सॉस ज़्यादा पसंद आता है इसमें नूडल्स और मंचूरियन में। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से मिक्स हो जाएगा, पूरा एक जैसा मसाला बन जाएगा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे नूडल्स। नूडल्स डालेंगे। मैंने नूडल्स को ना पहले से ही बॉईल करके रख रखा है नमक के साथ में। और नूडल्स किस तरह से बॉईल करते हैं ये वीडियोस में देख सकते हैं। इससे पहले मैंने मंचूरियन की वीडियोस और नूडल्स की वीडियोस अपलोड कर रखी हैं। यहाँ पर देखिए मैंने नूडल्स डाल दिया है। नूडल्स डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें है ना वो जो मंचूरियन मैंने फ्राई करे थे ना वो भी डाल दूँगी। ये देखिए बहुत ही, आप चाहो ना तो इस तरह से नूडल्स भी बना सकते हो। यही ग्रेवी है ना नूडल्स में भी काम आती है। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसमें जो मंचूरियन फ्राई करे थे ना उनको भी हम ऐड कर देते हैं और दोनों को डाल के अच्छे से मिक्स करते हैं। बिल्कुल एक जैसा ग्रेवी मंचूरियन और नूडल्स में हो जाना चाहिए। ये देखिए काफ़ी टेस्टी, काफ़ी यमी लगता है और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद होता है। हम मार्केट से लाते हैं और किस तरह से बनता है वो हमको भी नहीं पता रहता है, बस खाते हैं तब टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। लेकिन ये आप बनाओगे तो ये टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा आपको। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मंचूरियन विथ नूडल्स की कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।